नमस्कार दोस्तों रादे रादे सभी को तो रिजर्व लिस्ट अभी डिकलेर की गई लास्ट येर रिक्रूट्मेंट की जो रिजर्व लिस्ट थी वो डिकलेर की गई और जो डेटा हमें देखने को मिला है वो थोड़ा सर्प्राइजिंग है कि उसमें बोला गया है कि कोई भी provisional allotment under reserve list इस बार किया जा रहा है मतलब कि 29 दिसंबर 2023 से लेके आज 31 मार्च 2024 के बीच में किसी भी participating bank के पास कोई vacancy ऐसी available नहीं है जिसको वो reserve list के थुरू भरना चाहते हैं इस कारण से इस reserve list में किसी परकार की कोई भरती नहीं की गई है अब इसका मतलब यह नहीं कि पिछले पूरे साल में नहीं की गई इससे पहले भी आपकी कई बार reserve list आई थी last year उनका मानना है कि 29 दिसंबर से पहले जो भी reserve list आई थी उसमें जो जो इनको participating banks को जो जो requirement थी वो उन्होंने फुल्फिल कर ली अब 29 दिसंबर से लेके 30 मार्च के बीच में ऐसी कोई इनको जरूरत नहीं पड़ी कोई availability नहीं निकल के आई जिसके कारण इन्होंने इस reserve list में कुछ भी नहीं बढ़ा है तो उसमें अपने लिए कोई tension की खास बात दी है important fact हमारे लिए यह है कि आज reserve list डेकलेर की गई है 30 मार्च इसका मतलब जो doubt था ना कि result टेक अपरेल कोई आएगा कि नहीं आएगा कई model code of conduct के करण कई delay ना हो जाए तो वो tension हमारी खतम है तो कल आपका result पका है और इसमें नहीं आई है इसका मतलब यह नहीं कि पिछले पूरे साल से last recruitment में reserve list में कोई candidate क्लियर नहीं हुआ है इससे पहले कही बार रिजर्व लिस्ट आ चुकी है और उनमें लोगों को अल्रेडी भरती कर चुके है इन्होंने बोला है बकाइदा कि यार 29 दिसंबर से 31 मार्च के बीच के spirit में कोई availability नहीं आई इसलिए इन्होंने नहीं उससे पहले जो जो थे उन्होंने कोई टेंशन वाली बात नहीं ठीक है चौड़ एट सोल फो टोड़ी सेशन रादे रादे